हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग इंस्टाग्राम पे remix reels ka option kaise la sakte hain, इसके बारे में आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। और दोस्तों यदि आपके भी इंस्टाग्राम अकाउंट पे remix reels ka option नहीं आ रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को शुरू से लेकर वीडियो को लास्ट तक देखेगा। और वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया सो इस वीडियो को लाइक करें। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट आपके पास पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि आप लोग अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पे remix reels ka option kaise la sakte hain। सबसे पहले दोस्तों आपको प्ले स्टोर ओपन करना है और प्ले स्टोर पे आपको सर्च करना है इंस्टाग्राम। आपको इंस्टाग्राम सर्च करना है और यहाँ पर इंस्टाग्राम एप्लीकेशन आ जाएगी। ओके, सबसे पहले दोस्तों आपको इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में अपडेट करना है। अगर आपने अपडेट नहीं किया है, जैसे मैंने अपडेट कर रखा है, और अपडेट करने के बाद आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। ओके, और अब चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर रील्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। दोस्तों मैंने इस पर क्लिक किया और दोस्तों यहाँ पर रील्स वीडियो आ चुकी है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इंस्टाग्राम पे जितने भी रील्स वीडियो होगी सभी वीडियो यहाँ पर इसी तरीके से आ जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर इसमें एक ऑप्शन है थ्री डॉट का, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा रील्स वीडियो में। इस पर दोस्तों मैं क्लिक करूंगा, मैंने इस पर क्लिक किया और दोस्तों यहाँ पर देखिए इसमें शेयर का ऑप्शन है, लिंक का ऑप्शन है और यहाँ पर सेव का ऑप्शन है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर रिमिक्स एंड रील्स का ऑप्शन नहीं है। ठीक है, तो दोस्तों रिमिक्स एंड रील्स का ऑप्शन कैसे आएगा वो आपको मैं इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को पूरा ध्यान से देखेगा और अच्छे से समझेगा। मैं आपको आपके सामने इस वीडियो में रिमिक्स एंड रील्स का ऑप्शन आपको लाके दिखाऊंगा। ठीक है, तो देखिए दोस्तों सबसे पहले आपको प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। नीचे प्रोफाइल का ऑप्शन है कॉर्नर में, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। ओके, यहाँ पर दोस्तों इसमें थ्री लाइन का ऑप्शन मिलेगा ऊपर कॉर्नर में, इस थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। फिर दोस्तों यहाँ पर सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। ओके, और यहाँ पर दोस्तों इसमें प्राइवेसी का ऑप्शन मिलेगा, आप लोग देख सकते हैं, इस प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। फिर दोस्तों यहाँ पर ऐसा इंटरफेस आएगा। अब स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर दोस्तों इसमें एक ऑप्शन मिलेगा रील्स एंड रिमिक्स, आप लोग देख सकते हो यहाँ पर रील्स एंड रिमिक्स का ऑप्शन है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे इस पे क्लिक करेंगे ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। ओके, और दोस्तों यहाँ पर देखिए ये नो वन होगा, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये नो वन है। सिंपली आपको दोस्तों ये एवरीवन करना है, यानी कि दोस्तों आपको इस बॉक्स पे क्लिक करना है, आपको इससे सेलेक्ट करना है। ठीक है, जैसे ये सेलेक्ट हो जाएगा अब आपको नीचे देखे दोस्तों इसमें अलाउ फॉर फोटोज़ का ऑप्शन मिलेगा, आपको ये इनेबल करना है, जैसे मैंने इनेबल कर रखा है। उसके बाद देखिए दोस्तों allow for feeds feed videos का ऑप्शन है, ये भी आपको इनेबल करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अलाउ अलाउ फॉर रील्स का ऑप्शन मिलेगा, इसे भी आपको इनेबल कर लेना है। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर इनेबल हो चुका है। अब सिंपली आपको बैक आना है। जैसे ही बैक आ जाओगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपना होम पेज एक बार रिफ्रेश करना है और रील्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसे भी रिफ्रेश करना है। तो चलिए दोस्तों मैं इसे रिफ्रेश करता हूँ और मैंने रिफ्रेश किया। अब चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर थ्री डॉट वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देखिए दोस्तों इसमें रिमिक्स का ऑप्शन आ चुका है। और चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर दूसरी वीडियो प्ले करता हूँ। थ्री डॉट वाले ऑप्शन पर क्लिक किया और यहाँ पर देखिए दोस्तों इसमें रिमिक्स ओरिजिनल रील का ऑप्शन आ चुका है। तो इस तरीके से आप लोग अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पे रिमिक्स एंड रील्स का ऑप्शन ला सकते हैं, ऐड कर सकते हैं अगर आपके इंस्टाग्राम अकाउंट पे नहीं आ रहा है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपकी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, comment करना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye and take care.